हेलो बच्चों, जैसे कि मैंने आप सबको मेरे पिछले वीडियो में वचन परिवर्तन, वचन के भेद और वचन क्या है मैंने समझा दिया था। बस वचन परिवर्तन के कुछ नियम बचे थे जिसको आपको बताना था और वचन आपको कैसे पहचाननी है उसको बताना था। तो आज की वीडियो में आपका लेकर लेकर आई हूँ वचन परिवर्तन के नियम और वचन की पहचान। ओके बच्चों, देन सबसे पहले शुरुआत करती हूँ वचन परिवर्तन के नियम। वचन परिवर्तन के नियम है अकारांत पुल्लिंग को छोड़कर बाकी सभी पुल्लिंग संज्ञाओं के रूप विभक्ति रहित कर्ता कारक के एक वचन और बहुवचन में समान रहते हैं। जैसे भाई आया है, भाई आए, यानी कि संज्ञा के जो विभक्ति कर्ता कारक के एक वचन और बहुवचन में रहेंगे वो समान ही रहेंगे। अकारांत पुल्लिंग शब्द के अंतिम आ को विभक्ति रहित कर्ता कारक में बहुवचन के ए कर देते हैं। अगर वो आ है तो वो ए बन जाएगा, जैसे बच्चा, बच्चे, रास्ता, रास्ते। ठीक है। विभक्ति चिन्ह न रहने पर अकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के अंतिम में अगर अ तो उसके स्थान पर आपको ए सहित चंद्रबिंदु जोड़कर बहुवचन बनाया जाता है। ठीक है, जैसे बात और बातें। एकारांत स्त्रीलिंग संज्ञाओं के विभक्ति रहित रूप में बहुवचन बनाने के लिए अंत में या सहित चंद्रबिंदु जोड़ना चाहिए, जैसे तिथि, तिथियां। बच्चों, मैंने यहाँ पे चंद्रबिंदु नहीं दिया क्योंकि चंद्रबिंदु मेरे टेक्स्ट में नहीं आ रहा है, तो आपको ऊपर तिथियां के ऊपर चंद्रबिंदु लगाना है, यानी कि चंद्रबिंदु लगाकर आपको वचन आपको बदलना होता है। ओके, ये थे वचन परिवर्तन के नियम। कुछ शब्द हमेशा जो वचन परिवर्तन में आपको कैसे पहचानना है, ठीक है, कुछ शब्द हमेशा ही एक वचन में ही होते हैं, जैसे पानी, आकाश, सोना, जनता, बारिश, मक्खन, घी, दूध आदि। और कुछ शब्द ऐसे हैं जो हमेशा बहुवचन में ही रहते हैं, जिसका परिवर्तन नहीं हो सकता, जैसे प्राण, लोग, समाचार, आंसू, देखना, दर्शन, होश आदि। ये जितने भी शब्द मैंने अभी बोले हैं, ये शब्द हमेशा जो बहुवचन में है बहुवचन में ही रहेंगे, जो एक वचन है वो एक वचन में ही रहेंगे, जिनका बदलाव कभी नहीं होगा, जिनका परिवर्तन कभी नहीं होगा। तो इन चीज़ों को आपको वचन परिवर्तन के समय पहचानना बहुत ज़रूरी है और इनको ध्यान रखना आवश्यक है। कुछ पुल्लिंग शब्द हैं इन पर विभक्ति चिन्ह ना रहने पर एक वचन और बहुवचन में समान ही होते हैं, यानी कि उनका अगर कोई भी विभक्ति चिन्ह, विभक्ति चिन्ह क्या होता है, जैसे कारक के के का की नहीं रहने से उनका समान होता है, जैसे दल, आकाश, नर, अकारांत, यानी कि अकारांत को कोई मात्रा नहीं होती है, गुरु, साधु, उकारांत यानी कि छोटा की मात्रा, कवि, मुनि, पति यानी कि इकारांत यानी कि छोटी की मात्रा, भाई, पानी, हाथी यानी कि बड़ी की मात्रा इकारांत, डाकू, भालू, उल्लू यानी कि उ की मात्रा, बड़ा उ की मात्रा, ठीक है, उकारांत, दुबे, चौबे, काबे यानी कि अ की मात्रा, एकारांत, यानी कि इन जो मात्रा वाले पुल्लिंग शब्द हैं इनका परिवर्तन एक वचन और बहुवचन में समान होते हैं, इनका परिवर्तन नहीं होगा। ओके बच्चों, तो इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा वचन के लिए।